नमस्कार बहुत स्वागत है आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के की आबादी इरान में रहती है और यहां इक यहूदी सांसती है अब इरान की इसी यहूदी सांसत ने इसराइल के प्रधानमंतरी नेतन्याहों को धंकि दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इसराइल का वजूद ही मिटे जाएगा इसराइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का एक अक्टूबर 2024 को 2000 बलिस्टिक मिसाईलों से हमला करने वाला इरान क्या इसराइल पर फिर भینकर हमले करने जा रहा है ऐसे दाव गयों किये जा रहे हैं कि इरान के समर्थन में यहूदीों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई एरान के सुप्रेम लिडर अली खामनई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है ये दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि एरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडों के होश उड़ा दिये हैं इरान के इस इहूदी सांसद के नाम हमायू सामेह यह नसफाबादी है जिसने प्रेस टेवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नई की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान में एक यहुदी सांसद हमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधान मंतरी वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए कहा है एक अक्टूबर को मिसाईल हमले का जवाब में अगर श्रिया देश एरान पर इसराइल हमला करता है यहुदी सांसद हमायू ने नेतनियाहू सरकार को चेतावनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हमायू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पश्रिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेम लिटर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी मुहबत अली खामनेई से करते हैं उससे कही जादा नफरत इरान के यहुदी ने तन्याहू और इसराईल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आंकड़ों के मताबिक एरान में इस वक्त 9200 से जधा यहुदी रहते हैं पश्मे अश्या में इसराईल के बाद सबसे जधा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक एरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लेकिन बदले हालातों की वजह से अब एरान में 9200 यहुदी बचे हैं एरान में रहने वाले यहुदीों को एरान का वफादार माना जाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमायू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इजराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैनेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी जोड़ है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खर्रम चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचैक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हिजबुल्ला के धाकर नेताओं और कमांडरों को मारा गया है इसलिए इरान ने अपनी मिसाइल ताकत के दम पर इसराइल पर भायंकर हमले की तैयारी पूरी कर ली है खास तोर से हाइपरसोनिक मिसाइलों से एरान इसराइल पर कभी भी दोबारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजे खामने मिसाइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौजूद है इस सुरंग बंकर में इरान के एफ-4 फैंटम जेट से लेकर क्रूज बलिस्टिक और हाईपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस वीडियो में ये भी दिखाया गया है कि इरान की मिसाईलें जबरदस्त हमला करने जा रही हैं इरान की ये मिसाईलें हर तरफ से लाँच हो रही है सेंटर फॉर स्टेटिक और इंटरनेशनल स्टेडिज यानी CSIS में मिसाईल ट्रेट पोजेक्ट की 2021 की रिपोर्ट के मताबिक इरान के पास हजारों बलिस्टिक और क्रूज मिसाईलें है जिनकी रेंज अलग अलग है इसी साल अप्रेल 2024 में इसराइल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नीज आउटलिट ISNA और दे इरान प्रेमियर के जरिये इरान की मिसाईल श्रमता के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराइल को पूरी तरह से तबाह कर सकती है और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वाई उसेने के जनरल केनेथ मेकेंजी ने 2023 में कॉंगरिस को बताया था कि एरान के पास 3000 से जादा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट 2 साल पहले की है अब तो और भी जादा बलिस्टिक मिसाईले एरान के पास हो सकती है कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि एरान के पास दो लाग से ज़ादा मिसाइले हैं जो इसराइल को आसानी से तबाह कर सकती है इरान की सबसे नई मिसाइलों में मीडियम रिंज की बलिस्टिक मिसाइल खुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी खुरम शहर मिसाइल के रिंज दो हजार किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9,878 किलो मीटर प्रती घंटे से 19,756 किलो मीटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वहें शहाब 3 मिसाइल की रेंज 1300 किलो मीटर है जो 8,640 किलो मीटर की रफतार से हमला करती है जबकि शाहब चार की रेंज दो हजार किलो मीटर जो धुनी से तीन गुना रफतार से हमला करती है इमाद की रेंज एक हजार साथ सु किलो मीटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जबके एरान के हाइपोसोनिक मिसाल फता, मिसाल के अधिकंग स्पीड 16000 किलो मीटर अपरती घंटे होती है ये मिसाल हाइपोसोनिक गती से उड़ान भरती है फता, मिसाल साउन्ट की चाल से पांच गुना तेज रهफतार से उड़ान भरती है इसके अलावा इरान की माद और गदर मिसाइल ने इसराइल पर पहले चरण का हमला करके इसराइल को चौका दिया था वही इरान के खाइबर शेकर ने इसराइल के तीन सेन्य अड़ों को एक अक्टूबर के दिन जबरदस्त नुकसान पहुँचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल ठोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलो मिटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूतरों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डिल हुई है जिसके तहट इसराइल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसराइल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तयारी पूरी कर ली है 10 अक्टूबर को देर रात इसराइली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक हुई इस सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री योग गैलन्ट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलन्ट ने कहा है कि स्वर्गे के द्वार खुल चुके हैं सही समया चुका है इस बयान का मतलब माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालों सेयंत्रों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्से इरान के हाथ पहर है अब इने काटने के बज़ाए इनका सिर्क को चलने का वक्ता आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है इरान क्योंकि इरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान, गाजा पर्टी, इराक, वेस्ट बेंक, सीरिया, यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ती किंद्र तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो गाजा और लेबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बार जब में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एर स्ट्राइक में कई बहु मंजराय मारते जमी दोस हो गई तो इन दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीषण लड़ाई चारी है डक्षण लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हेड क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आया है जहां इरान इसराइल ने एक नई तरह का हमला शुरू कर दिया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले की रिंग, भटी और इसराइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के आर्डर पर मिसाइलें जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गारंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिलकुल ताज्जुब की बाद है लेकिन याद करिए कि कैसे वेरूत में हिजबुल्ला लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाकिटॉकी बंबन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल हमास और हिजबुल्ला के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है यह गाजा की इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है यह आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए है उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल यह जो आप इरिद गित देख रहे हैं यह रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमे हैं जो यहाँ पर अभी पहुँची है अभी यह क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से यह है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उढ़ा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउंपर लगी है इसराईल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट में इसराईल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिये है अलजनेना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक बोले का इस्तिमाल करके इसराईली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलकि हमास और हिजबुल्ला दोनों को तहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान की मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराईल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर्याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लडाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तेहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक एक कर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतर याहू ने हमास और हिजबुला को जिस तरह कुचला है, उससे भी खौपनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार लाइफ लाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुच किया, जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसिच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर, तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटैक हुआ, इस अटैक के माइने क्या है, कि एरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है, इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयान है जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पाउफुल वार प्लैन, दोसो मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक दृष्चे देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वाडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में कि ये जो घर है वो पूरी तरह से उजड़ गया है और कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुँच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करने के लिए बेसिकली यह सोलर सिस्टम है वो पूरी उसके कांच जो है तूट गए है बिखर गए देखिए कांच की टुकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं यह सोलर सिस्टम पूरी तरसे नस्ट हो गया है इसमुल्ला ने हाइफा को बेहसाब रॉकेट से चलनी कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराइल को धुलसाती रही जब हाइफा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूद में भी बारूदी धमाके से धर्ती धर्रा रही थी बेरूद के आसमान में काला धुआ बारा अक्तूबर की सुबा तक फुकता रहा इसराइल ने अन्दादू हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाड़ियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पर लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था कि हिजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पर भी उनको कोई इन्फॉमिशन मिलती है वो उन ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं और यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पर यहां तबाही हुई है जहां पर भ अलाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडियफ ने 22 इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फरमान सुनाया है दक्षडी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किय दक्षिल लिबनान के बारजा में भी आईडियेफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं। उधर बेरूत में भी इसराइल बारूत की मात्रा कम नहीं पढ़ने दे रहा है। इस बीद बेरूत में मारे गए हजबुला के टॉप कमांडर्स और इरान के कमांडर के शवो के शिनाख भी हो गई है। इरान की इसलामिक रेवलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेट बॉडी भी मिल गई है। आयार जी सी कमांडर अबास की मौत नसराला पर हुए हमले में हुई थी। बेरूत में भीशन ममबारी हो रही है। और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है। इरान के संसत के अध्यक्ष मौमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड़हरूं का दौरा कर रही हैं। बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मौमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की। इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया। बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्व सैन्ने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया। गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजबुल्ला का युद्ध में साथ देने का ऐलान किया है। अपने बाशन के बाद गालिब अपने लिबनान के कारिवाहक पुर्धान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया ओफिसर हर्ज मुहम्मद अफीफ ने नितनियाहू को डारेक्ट धमकी दी है हिजबुल्ला और इरान की धमकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर अटैक के थ्रिलर अक्शन से तहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूरुफ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर अटैक के दाएरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर अटैक से निशाना बनाये गया है साइबर अटैक की जद में इरान के बंदरगा, ट्रांस्पोर्ट, इंदन सप्लाई सिस्टम तक आए है साइबर अटैक का असर तहरान से लेकर इरान के सभी बड़े शहरों में दिखाई देने लगा है साइबर अटैक के बाद इरान के सभी सीक्रेट उडा लिए गए है मतलब ये कि इरान के हतियारों का रिमोट कंट्रूल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और इरान को दहलाएगा हाइटेक लडाई में इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तेहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है इसलिए साइबर अटैक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये है इरान के उड्यन मंत्राले ने मुबाइल के अलावा किसी भी इलेक्ट्रोनिक डिवाइस पर बैन लगा दिया है यानि प्लेन में पेजर और वाकी टॉकी जैसे इलेक्ट्रोनिक उपकरोनों पर पूरी तरह पाबंदी लगा दि गई है इसमुल्ला के पेजर और वाकी टॉकी को तेलवीब में बैट कर बम बना कर उड़ाने का नमूना इसराइल पहले ही दिखा चुपा है इसके बाद इरान के साइबर वर्ल्ड में सेंदमारी ने नेतन याहू की पावर को डबल कर दिया है इरान के सभी हत्यारों को हैकर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने भी इरान पर करारा प्रहार किया है अमेरिका ने इरान पेट्रोलियम कारुबार से ढूड़े 6 संस्ताओं पर प्रतिबंद लगाया है अमेरिका ने इरान के 6 जहाजों को ब्लॉक्ट प्रॉपटी के रूप में पैचान भी की है इरान की 10 वित्ते संस्ताओं पर अमेरिका ने बैन लगाया है इनके 17 जहास के कारुबार भी ठप कर दिये गए है इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है इसराइल कभी भी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और फिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले लेकिन इरान भी जुकने को तैयान नहीं इसराइल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इरान अपनी सेना लेबनान में उतार सकता है मुहम्मद बागेर गालिबफ की बेरूत विजिट को इसी वार प्लान का सिगनल बताया जा रहा है लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैय है इसी के साथ स्पेशल रिपोर्ट में इतना ही नमस्कार